बच्चो आपके जो board examination cancel अभी कल दो दिन पहले हुए हैं लेकिन confusion बढ़ती जा रही है बच्चों के बन में अभी हमारे प्रधान मंत्री जी ने जब exam cancellation की news दी तो उसके साथ एक update दिया एक चीज और एड़ की कि जो आपका result होगा वो class 12 का जो होगा वो एक objective criteria की हिसाब से बन प्रधा था कि objective criteria क्या होना चाहिए या क्या होगा यह हमें किसी को भी नहीं पता हैं लेकिन अभी कल Supreme Court की हेरिंग जो 3rd June को थी उसके हिसाब से उसके मताबिक देखा जा तो Supreme Court ने CBC को orders दिये हैं या कहा है उससे कहा है कि आप जो है वो दो वीक के अंदर इसी जून महीने में दो हपते के अंदर जो आपना वेल डिफाइंड क्राइट जो objective criteria है उससे आप डेवलप करिए उससे आप बनाईए जल्दी से जल्दी ताकि बच्चों को रिजल्दी से मिल सकें क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह भी है आप समझे कि आपके जब यूजी के एडमीशन के लिए आपको अप्लाई करना उसके लिए बहुत जाड़ा प्रॉब्लम हो रही है अभी तो उसके लिए आपको अभी से प्रपेरिशन करनी पड़ेंगी और कैसे होगा अभी वह भी क्लियर नहीं है मार्किंग क्या आएगी किभी से मार्क मिलेंगे यह सभी चीजें अब कंक्यूजन में हैं अभी कुछ भी क्लियर नहीं हो रहा है रिजल्ट की इक्सपेक्टरइड की बात करें तो इस वह 15 जुलाई हूए 15 जुलाई के पहले सभी बोर्ट्स क का हो या फिर यूपी बोर्ड का हो वो जो रिजल्ट है आपका वो 15 जुलाई के पहले पहले आ जाना चाहिए बाकि बात करें तो अगर और वצी से इंटरेंस ऐग्जामीनेशन को सो और वह भी शुरू होने वाले हैं दिल्दी उन्वासिटी ने भी अपने प्रड्रेंस और इंफॉमेशन जारी कर दिये हैं मतलब अभी तो यह नहीं पूरी तरिकर से क्लिर नहीं किया है लेकिन जो CBSC Board है उसने कहा है उसने कहा है कि हम जो है वो new objective criteria को मानेंगे और इसी के हिसाब से बच्चों के admission मिलेगा तो ये भी आपके लिए हो सकता है और मांकी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जैसे कोई updates आती है जैसे इसल की और कोई date आती है कु आती है नेकि विए उन्तुप्ता के लिए जाएं